Hello everyone, welcome back to my channel. आज ये देख के तो समझ ही गए होगे कि हम क्या बनाने वाले हैं। तो चलिए बनाते हैं पनीर टिक्का। यहाँ मैंने लिया है एक कटोरी दही। ये आप खट्टी भी ले सकते हैं, अगर आप खट्टी ले रहे हो तो फिर नींबू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये मैंने ली है कुछ कसूरी मेथी, इसकी डंडियाँ निकाल लीजिए, मैं भूल गई थी, फिर मैंने बाद में निकाल ली थी। पर ये मैंने लिया है आ, काली मिर्च। ये मैंने दो टीस्पून लिया काली मिर्च, दो टीस्पून ही मैंने ली है अजवाइन। अब मैं ले रही हूँ बेसन। ये थोड़ा भुना हुआ बेसन है, इसकी जगह आप चने भी यूज़ कर सकते हैं, वरना बेसन को थोड़ा भून लीजिए। ये आप उतना डाल लीजिए जितनी आपको इसकी कंसिस्टेंसी रखनी हो, ज़्यादा गीला गीला सा ना हो पेस्ट जो हम बनाएंगे। इसके बाद यहाँ मैं ले रही हूँ Lemon, क्योंकि दही खट्टी नहीं थी इसलिए मैंने यहाँ पे Lemon यूज़ किया है। अब मैं ले रही हूँ वन टीस्पून Salt, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। ये मैंने थोड़ी सी ली है हल्दी। इसके बाद ये है काला नमक। इन सबको कर लेते हैं मिक्स। अब आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ कलर के लिए यूज़ होती है वो, मैंने यहाँ पे नहीं करी थी। अब मैंने यहाँ पे कुछ ऑयल लिया है, इसको मैं गर्म कर लूँगी। जब तक कि ये थोड़ा गर्म हो जाए तब तक मैं इस पर डालती हूँ Red chilli powder. अब आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा यहाँ धुआं निकलने लग गया। इस टाइम पे मैं यहाँ पे ऐड करूँगी ऑयल को। और अब मैंने ये लिया है जीरा पाउडर है, भुना हुआ जीरा, उसका पाउडर है। इसके बाद ऐड करेंगे ऑयल। और ये मिक्स करने के बाद ऑयल बहुत ज़्यादा हो गया था, मैंने गलती से सारा ही ऑयल डाल दिया था। और फिर मैंने ऑफ कैमरा ये ऑयल निकाल दिया था थोड़ा सा। इसके बाद मैंने कुछ अनियंस ली है और कैप्सिकम लिया है। दो ही अनियंस ली थी मैंने और दो ही कैप्सिकम थे। इनको भी मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ले लेते हैं यहाँ पे पनीर के क्यूब्स। अब पनीर डालने के बाद आप इसमें स्पून यूज़ नहीं करना, क्योंकि पनीर के पीसेस बहुत सॉफ्ट होते हैं, टूट जाएंगे। इसको हाथ से ही मिक्स कर लीजिए, अच्छे से कोट हो जाए सारे पनीर।
अब वो जो आती है ना सलाई जिससे दादी वगैरह वो बुनती हैं कपड़े, वो मैंने सलाई ले ली थी यहाँ पे और इसके अलावा तो कुछ था नहीं, इसी से काम हो गया। अब यहाँ पे सारे पनीर, अनियंस, कैप्सिकम सब कुछ डाल लेते हैं। अब मैं बता दूँ, ये जो मेरा पेस्ट था थोड़ा गीला गीला सा था, आप इसमें थोड़ा सा बेसन यूज़ कर लीजिए ज़्यादा और बेसन को भून के ही लीजिएगा ज़रूर। अब इसको लो फ्लेम पे रखेंगे और अगर ऐसे नहीं डालना आपको, ये स्टिक नहीं हो आपके पास तो क्या करना, तवा ले लीजिए और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल या बटर कुछ भी या घी लगा के उसके ऊपर ये सारे पीसेस रख दीजिए। पनीर के भी, अनियन, कैप्सिकम सब कुछ रख दो और उसको थोड़े थोड़े टाइम बाद उसको पलटते रहो, आराम से बन जाएगा। और इसमें अगर आपको ऐसे थोड़ा तंदूरी टेस्ट ना आए तो आप क्या कर सकते हो, तो आप क्या कर सकते हो, वो आता है काव डंग, उसको थोड़ा गर्म करके, मतलब उसको थोड़ा कोयला बना के और उस पर थोड़ा सा घी स्प्रेड करिए, पूरा उसका धुआँ इसमें लग जाएगा और पूरा तंदूरी टेस्ट आएगा। आप बोलोगे तो मैं करके दिखा दूँगी। और अब इसको आप या तो स्टिक के साथ ही सर्व करिए या फिर ऐसे अलग हटा लीजिए स्टिक को और इसके ऊपर थोड़ा सा नींबू डाल देंगे और Paneer tikka एकदम रेडी है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको ट्राई ज़रूर करिए, बिल्कुल बाहर जैसा लगता है। Thank you.